सवाल ऐसा है कि मेरी माँ अंबेडकर जी को बहुत मानती है, लेकिन सारे प्रकार के अंधविश्वास भी वो अपने साथ रखती है, तो उनको कैसे समझाओ? आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। मैंने ये जो भूमिका आपके सामने रखी मेरे संगठन की, तो हमेशा लोग बोलते रहते हैं कि जब तक आप भगवान को नहीं नकारते, जब तक आप धर्म को नहीं नकारते, तब तक कोई अंधविश्वास नहीं जा सकता। उसके लिए मैं हमेशा उदाहरण देता हूं कि महाराष्ट्र में एक बहुत बड़ा प्रयोग हो चुका है, डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर जी का प्रयोग हो चुका है। हालांकि आम्बेडकर जी ने अपने जीवन में बहुत अच्छा लोगों का प्रबोधन किया है, खास कर कर उनके भाषणों का संग्रह जब हम पढ़ते हैं। अब आम्बेडकर जी के भाषण जो कुछ उपलब्ध है वो तो पढ़ स-, यानी सुन सकते हैं, लेकिन मैंने ज़्यादातर उनके भाषणों का संग्रह पढ़ा है। उनमें वो बहुत छोटी-छोटी बातें लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं, यानी हमने नहाना चाहिए, कपड़े पहनने चाहिए। ये जो इतने बड़े विद्वान आदमी ने आम जनता को ये सामान्य बातें सिखाना अपेक्षित नहीं है आम लोगों को, लेकिन इसके बावजूद वो सिखाते आए। आम्बेडकर जी ने बौद्ध धम्म स्वीकारा, अपने साथ में करोड़ों लोगों को स्वीकारने के लिए प्रवृत्त किया। उसके बाद में सही मायने में बड़े प्रबोधन की आवश्यकता थी। अगर वो पांच छह साल भी समय उनको मिल जाता आगे, तो उन्होंने जिस ढंग से पहले काम किया है वो काम को जानने वाला हर व्यक्ति कहता कि उन्होंने लोगों का बड़े पैमाने पर प्रबोधन किया होता। ये धम्म को एक बहुत ही रैशनल और उत्तम दिशा दी होती, लेकिन कुछ माह बाद ही उनको ये दुनिया छोड़कर जाना पड़ा और वो काम अधूरा रहा। आम्बेडकरी मूवमेंट के प्रति मेरे मन में बहुत आदर है। महाराष्ट्र में इस मूवमेंट का बहुत बड़ा एक काम भी है, लेकिन मैं हमेशा कहते आया हूं कि आम्बेडकरी मूवमेंट ने एक काम बिल्कुल नहीं किया, सामाजिक प्रबोधन का काम नहीं किया, जिसकी बहुत बड़ी आवश्यकता थी। खासकर आम्बेडकर जी के कहने पर इतने करोड़ों लोगों ने बौद्ध धम्म स्वीकारने के बाद में ये प्रबोधन की बहुत आवश्यकता थी, लेकिन आम्बेडकरी मूवमेंट जिनको कहा जाता है उन लोगों ने ये काम नहीं किया। इसलिए मैं हमेशा कहते आया हूं कि ये काम मैं ताकत से कर रहा हूं, सही मायने में आम्बेडकर जी का अनुयायी मैं हूं। ये तो मैं बहुत उद्दामता से यानी उद्दंडता से मैं ये बात कहते आया हूं और मेरी ये बात कोई नकारता भी नहीं। इसलिए लोगों में केवल धर्म परिवर्तन करने से अंधविश्वास नहीं चले जाते। हालांकि उन्होंने शपथ दी है, वो शपथ में क्या है मैं यहाँ उल्लेख नहीं करूंगा, लेकिन सभी लोग जानते हैं। इसके बावजूद सभी प्रकार के अंधविश्वास अंबेडकरी जनता में मिल सकते हैं। क्यों मिल सकते हैं? क्योंकि केवल धर्म परिवर्तन से या फिर भगवान को नकारने से अंधविश्वास नहीं जाते हैं। अंधविश्वास जाने की प्रक्रिया एक ही है, तर्क बुद्धि का उपयोग, बुद्धि प्रामाण्यवाद का स्वीकार। अंबेडकर जी ने बौद्ध धर्म स्वीकारा है, वो तो पूरी तरह से रैशनल है। एक रैशनल धर्म को उन्होंने स्वीकारा है। मैं हमेशा कहता हूं कि बुद्ध में, पुराने बुद्ध धर्म में ये बातें हैं नहीं है, इस बहस में नहीं मैं पढ़ता हूं, लेकिन अंबेडकर जी का बुद्ध धर्म ये नया बुद्ध धर्म है, लेकिन ये बुद्ध धर्म वो पहुंचा नहीं पाए और उनके बाद में लोग भी नहीं पहुंचा पाए। क्यों नहीं पहुंचा पाए, उसके पीछे के कारण क्या थे, इस चर्चा में मैं पढ़ूंगा नहीं। इसलिए सभी प्रकार के अंधविश्वास जो अपने आप को बौद्ध कहती है, अंबेडकर जी को बहुत मानती है, ऐसे जनता में देखने को मिलता है। अब मेरे संगठन ने कई अंबेडकरी लोगों में, जो अपने आप को अंबेडकर के अनुयायी मानते हैं, उन लोगों में बौद्ध शरीर में आते हुए निकाले हैं। एक बार तो मैं समझ सकता हूं कि बौद्ध शरीर में आता है, क्योंकि आसपास के संस्कार है, भगवान शरीर में आता है, भगवान बुद्ध को भी भगवान माना है, भारतीय परंपरा में उनको भगवान माना गया है। तो ये जो आम व्यक्ति होता है, चाहे अपने आप को बौद्ध धर्म वाला कहे, फिर भी उसके मन में भगवान है, बुद्ध भगवान है, तो उनके शरीर में आ सकता है। लेकिन मेरे संगठन ने दो अंबेडकर जी शरीर में आते आते निकाले। अब अंबेडकर जी कैसे शरीर में आ सकते हैं? इतना ही नहीं तो बिक्तू बाबा नाम का एक बाबा है, उसके ऊपर मैं हमेशा बोलते आया। ये बिक्तू बाबा जो है, एक सही माने में जिसको हम मेंटली रिटार्डेड कहते हैं, ऐसा लड़का है, जिसके माँ को महारोग हुआ, वो बाबा आमटे के आश्रम में रही, वहीं पर वो मरी। इस आदमी के हाथों में बेड़िया डाली जाती है, काफी बड़ा उसका चलन था, तब वो जिंदा था, तब एक बार मैं वहां जाकर इंटरव्यूज लिए सब लोगों के। क्यों मुझे ये आवश्यकता लगी? क्योंकि जहां पर अंबेडकर जी ने दीक्षा दी, ऐसे नागपुर के दीक्षा भूमि में ये बिक्तू बाबा का सत्कार आयोजित किया गया था। तब उन दिनों में मैं पत्रकार था, बहुत एक्टिव पत्रकार था। सबसे पहले मेरे कुछ पत्रकार मित्रों ने और मैंने आवाज़ उठाई कि भाई ऐसे कैसे हो सकता है, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने जहां दीक्षा दी लोगों को, इतना बुद्धि प्रामाण्यवादी धम्म की दीक्षा दी, वहां पर एक पागल आदमी के आप यानी सत्कार कर रहे हो, दैवी शक्ति है उसमें, इसलिए हमने विरोध किया, उसका इशू बनाया, इसलिए वो सत्कार नहीं वहां पर हुआ। तो वहां पर दीक्षा भूमि में जो आते हैं दशहरे के दिन बड़े पैमाने पर, जिस दिन दीक्षा दी गई उस दिन आते, बड़े पैमाने पर लोग नागपुर में आते हैं, उनमें से कई लोग बड़ी संख्या में बिक्तू बाबा के दर्शन को जाते थे। जब मैंने 1982 में ये संगठन शुरू किया, ये काम शुरू किया, तब घर घर में, कई घरों में अंबेडकर जी का फोटो और बाजू में बिक्तू बाबा का फोटो लगा रहता था, और मुझे बहुत इस बात का गुस्सा आता था, मुझे अंबेडकर जी का अपमान लगता था।
और मैं जाहिर भाषण में कहता था कि आपके घर में एक तो अंबेडकर जी का फोटो रखिए, नहीं तो विक्तू बाबा जी का फोटो रखिए। आप अंबेडकर जी के साथ में विक्तू का फोटो रखते हो, विक्तू बाबा का फोटो रखते हो, ये सबसे बड़ा उनका अंबेडकर जी का अपमान है। और मुझे कई लोग दलित मूवमेंट के कहते थे कि मानव साहब आप कह रहे हो इसलिए लोग सुन रहे हैं, दूसरा कोई कहता वहां पर जिंदा गाड़ देते, क्योंकि आप अंबेडकर जी का ही काम करते हो, ये सबके मन में विश्वास है, इसलिए आपको जिंदा छोड़ते हैं। ये क्यों मैं ये बातें कह रहा हूं? अंधविश्वास अपने आप नहीं हटते हैं, केवल भगवान नकारने से अंधविश्वास नहीं छटते हैं, धर्म बदलने से अंधविश्वास नहीं छटते हैं। बुद्धि प्रामाण्यवादी प्रक्रिया का उपयोग करना होता है, इंसान को तर्क करने के लिए प्रवृत्त करना होता है, जो उसका अज्ञान है उसके बजाय ज्ञान उस तक पहुंचाना होता है। ये जब प्रक्रिया पूरी होगी तो उसमें परिवर्तन होगा, और ये परिवर्तन का काम नहीं हुआ है। अब मेरा संगठन जिस मर्यादित स्वरूप में ये काम कर रहा है वो कर रहा है। हम ये भेद नहीं करते हैं कि इनके लिए काम करना, उनके लिए काम करना, इसलिए मैं ताकत से ये काम करते आया हूं, लेकिन ये बहुत मर्यादित है। करोड़ों की जनसंख्या में बौद्ध धम्म स्वीकारा है, उतनी बड़ी संख्या में ये परिवर्तन बहुत अच्छे ढंग से होना चाहिए था। उल्टा क्या हो गया? उल्टा हो रहा है हमारे यहाँ, यानी इधर सत्यनारायण है, उधर परित्राण पाठ है। यानी कई बार मैं अंबेडकर जी जयंती वगैरह कार्यक्रमों में जाता हूं तो भगवान अंबेडकर, मैं एक प्रोग्राम में गया था, उसका नाम नहीं लूंगा, बहुत बड़ा प्रोग्राम था भुसावल में, तो भगवान अंबेडकर जी कहा, उनके सामने मोमबत्तियां जलाई गई। मैंने तो मोमबत्तियां नहीं जलाई, लेकिन मैंने भाषण की शुरुआत ही की थी, कम से कम अंबेडकर जी को तो छोड़िए यार, जिस आदमी ने इतनी बड़ी लड़ाई की उसी को आप भगवान बना दे रहे हो। एक बार इंसान को भगवान बना दिया कि बात खत्म ना, फिर अंबेडकर जी के विचारों के साथ में हमें क्या करना है, भगवान है, पूजना है, बात खत्म हो गई। यानी अंबेडकर जी खत्म हो गए, उनके इतने सालों के परिश्रम खत्म हो गए। ये कोई पढ़े लिखे लोगों की बात कर रहा हूं मैं, या अनपढ़ लोगों ने ऐसा एक आधे बार अंबेडकर जी को भगवान माना, उनके शरीर में भगवान आए, मैं समझ सकता हूं, अंबेडकर जी आए समझ सकता हूं, उनको माप भी है क्योंकि वो अज्ञानी लोग हैं, पढ़े लिखे नहीं। लेकिन ये वेल पढ़े लिखे लोग अगर ऐसा करते हैं तो कैसा होगा? इसलिए अंबेडकरी जनता में, बुद्ध जनता में जिन्होंने बौद्ध धम्म स्वीकारा है, उसमें प्रबोधन की बहुत आवश्यकता है। और ये प्रबोधन मैं उस मर्यादा में नहीं कर सकता हूं, मैं अंधविश्वास के क्षेत्र में केवल कर सकता हूं, उतना ही मैंने अपनी मर्यादा कायम रखी है। तो उस क्षेत्र में ये प्रबोधन होना चाहिए, तो ये सब प्रकार के अंधविश्वास जाएंगे। अब आंबेडकरी जनता में दो प्रकार के लोग हैं, जो पढ़े लिखे हैं, एजुकेटेड है, डिग्रियां उनके पास में है, अच्छी नौकरियां पास में है, लेकिन अंधविश्वासी है। और दूसरे ऐसे एक बहुत बड़ा तबका है कि जो आंबेडकर जी को पढ़ते हैं, उनके विचार स्वीकारते हैं, उनमें एक बिल्कुल अंधविश्वास नहीं है कोई प्रकार के। ऐसा भी एक बड़ा तबका है। और शायद इतना बड़ा तबका आंबेडकर को मानने वाले लोगों के अलावा और किसी में मिलता नहीं है, जो बहुत रैशनल है। ये भी खासियत रही है आंबेडकरी विचारधारा की, इसको भी मानना पड़ेगा। और मेरे संगठन को हमेशा मेरे काम में तन मन धन से, पूरी ताकत से, अपने हाथों से भी सबसे ज़्यादा मदद मिली है वो आंबेडकरी विचारधारा के लोगों की मिली है। यानी मैं कई बार तो बोलते वक्त आंबेडकर जी का नाम भी नहीं लेता हूँ, इसके बावजूद वो मन से मानते हैं कि आंबेडकर जी का सही काम है और इसको हमने समर्थन करना चाहिए, बिना शर्त वो इस काम को सपोर्ट करते आए। ये भी विशेषता रही, तो ये भी मुझे यहाँ कहनी पड़ेगी। तो इन शॉर्ट आपकी माँ आंबेडकर जी को मानती है, वो भगवान मानती है। आंबेडकर जी के विचार उन तक पहुंचाना आवश्यक है। अब आंबेडकर जी ने अंधविश्वास के बारे में बहुत बारीकी से सब बातें रखी नहीं हैं। उनके सामने इतने बड़े-बड़े आह्वान थे, इतनी बातें रखने के लिए उनके पास अवसर भी नहीं था। शायद बुद्ध धम्म स्वीकारने के बाद ये बहुत अच्छी बातें वो लोगों के सामने रखते भी समय निकाल कर, लेकिन आगे अवसर उनको नहीं मिला है। तो ये जो उनका अधूरा काम है वो हमको पूरा करना है। आपको माँ के पास अंबेडकर जी के ऐसे कई विचार पहुंचाने पड़ेंगे। अब उनकी किताबें हैं, उनके भाषण आसान भाषा में भी उपलब्ध है। ऐसे कई भाषण आपको मिलेंगे कि जो माँ की आंखें खोल सके। इसके लिए प्रबोधन की आवश्यकता है। ये प्रबोधन के बावजूद आपकी माँ पूरी तरह से बदल जाएगी इसकी कोई गारंटी नहीं, क्योंकि मेरी माँ तो सौ प्रतिशत बदली नहीं है, लेकिन काफ़ी अंतर आता है। कम से कम जो ऊपरी स्तर के अंधविश्वास होते हैं जिसके कारण लोगों का डायरेक्ट नुकसान होता है, उससे तो लोग बच सकते हैं, उतना तो हम कर सकते हैं। इसलिए इस प्रबोधन की बहुत आवश्यकता है। अंबेडकर जी अगर पाँच छः साल और उनको मिल जाता उनके जीवन में, तो शायद महाराष्ट्र का चित्र और पूरे देश का चित्र इस क्षेत्र में बहुत अलग होता, क्योंकि लोगों का प्रबोधन करने का और उसका पूरा एक मैनेजमेंट से के जरिए काफ़ी लोगों को उसमें इन्वॉल्व कर कर वो बहुत अच्छे ढंग के प्रबोधन का एक तंत्र खड़ा कर देते, जिसके कारण आगे ये काम बहुत अच्छे ढंग से चलता रहा, चलता रहता और शायद उसके बहुत अच्छे परिणाम हमको आज मिलते। लेकिन वे कर नहीं पाए और बाकी किसी ने ये काम बहुत ताकत से नहीं किया, इस कारण ये अंधविश्वास हमको मिलते हैं।